सोना चांदी ना मांगू ना मांगू हीरे मोती। सोना चांदी ना मांगू ना मांगू हीरे मोती। अंधेरों में भटक रहा हूँ, मांगू तेरी ज्योति। मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू।
मसीह Yesu के प्यारे अजीज़ बच्चों, मैं Pastor Roshan Lal United Kingdom से एक बार फिर आपके लिए TASALI KA KALAAM लेकर हाजिर हुआ हूँ। जी हाँ, इसी प्रोग्राम के तहत हम खुदा को जानने की कोशिश कर रहे हैं। जी हाँ, क्योंकि खुदा के कलाम में हमने यिर्मयाह नबी की किताब में पढ़ा था कि अगर कोई फ़ख्र करे तो इस बात पे फ़ख्र करे कि वो मुझे समझता और जानता है। सो खुदावंद को जानना जो है वो हमारे लिए फ़ख्र का बायस है। सो हमने पिछले दो जो प्रोग्राम्स आप देख चुके हैं उनमें हमने देखा कि खुदा जो है वो रहीम है और खुदा जो है मेहरबान है। और उसी सीरीज़ का ये आज तीसरा प्रोग्राम है और हम ये खुदावंद के कलाम के मुताबिक सीख रहे हैं, क्योंकि ये खुदा ने अपनी एट्रीब्यूट्स जो हैं वो ख़ुद बयान किए थे कि वो जो खुदा है वो ऐसा खुदा है जो मेहरबान है, जो रहीम है, जो कहर करने में धीमा है। तो हमने आज सीखना है कहर करने में धीमा। अजीज़ो, मैं आपके सामने इस बात को इस तरह से रखते हैं रखता हूँ कि हमने ये तो सीख लिया कि वो रहीम है यानी मर्सीफुल है, और ये भी सीख लिया कि वो मेहरबान है यानी काइंड है, लेकिन कहर करने में धीमा वो क्यों कर है, इसके बारे में आज हम सीखने जाते हैं। अजीज़ो, खरूज की किताब में जो मूसा नबी की तौरेत की पहली किताब है, दूसरी किताब है, उसमें हम ये सीखते हैं कि उसकी चौंतीस बाब की छः और सात आयत में हमने इस तरह से पढ़ा था कि जो मैं पहले भी कह चुका हूँ कि वो खुदाए रहीम है, मेहरबान है और कहर करने में धीमा है।
दुनिया की हर शख्सियत जो है वो अपने आप को बयान करती है, अपने आप को एक्सप्लेन करती है, क्योंकि वो खुद अपने आप को अच्छी तरह जानती है। जी हाँ अजीज़ों, क्योंकि इंसान ही है जो अपने आप को अच्छी तरह जानता और समझता है, या फिर आसमानी बाप उसे जानता है, क्योंकि वो उसके सरिश्त से, उसके पैदा होने से पहले से ही वाकिफ़ है। तो इसीलिए हम जब शख्सियत की बात करते हैं तो हर एक शख्सियत जो है वो अपने आप को बयान करने की कोशिश करती है, उसकी अदाओं से, उसके कामों से और उसके तख़य्युलात से। और हर खालिक, जब मैं खालिक कहता हूँ तो खालिक, खालिक आलम में दो जहां जो है वो तो खुदा बाप ही है, लेकिन हर हम भी कुछ ना कुछ तख्लीक करते हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें बनाते हैं, कोई शायरी के ज़रिए से, कोई चीज़ें बनाने के ज़रिए से नई नई चीज़ें खल्क होती रहती हैं। और उन चीज़ों को जो बनाई गई हैं उनमें उन लोगों की जो है अक्स नज़र आता है। इसी तरह से हमें खुदा के कलाम में हमारा जो खालिक है उसका अक्स नज़र आता है, और उस अक्स में हम देख सकते हैं कि वो कहर करने में धीमा है। जी हाँ, उसकी खूबी को कलाम मुक़द्दस में हम देख सकते हैं और कोई भी मेयार नहीं उसे देखने का। अजीज़ो, जब आदम और हवा ने नाफरमानी की तो वो जो सब कुछ जानने वाला खालिक कायनात था, जो सब कुछ देख सकता है, वो ठंडे के वक्त आकर दोनों को उसने पुकारा और कहा, तुम कहाँ हो? जबकि वो देख सकता था, जानता था कि वो पत्तों में छुपे हुए हैं, दरख्तों में छुपे हुए हैं। उसने आते ही उनकी नाफरमानी की वजह से, गुनाह की वजह से उन पर अपना गुस्सा नहीं निकाला, बल्कि उसने आकर उन्हें सफाई का मौका दिया, बल्कि देना चाहा, क्योंकि वो कहर करने में धीमा है, यानी वो तहम्मुल करने वाला खुदा है। और जब कहा कि तू कहाँ है, आदम ने कहा कि मैंने बाग में तेरी आवाज़ सुनी और मैं डरा क्योंकि मैं नंगा था, मैंने अपने आप को छुपाया। अजीज़ो, खुदा ने कहर में आने की बजाय तहम्मुल से उसकी बात सुनी और इस डर की वजह पूछी कि कैसे पता चला कि तू नंगा है? क्या तूने उस दरख्त में से जिसे मैंने मना किया था लेकर खाया? अजीज़ो, आदम ने वहाँ एक बहुत बड़ी गलती की। अपने गुनाह का इकरार करने की बजाय उसने अम्मा हवा पर इल्ज़ाम लगाया और उस इल्ज़ाम में खुदा बाप को भी शामिल कर दिया। कैसे? उसने कहा, खुदा के कलाम में ये पैदाइश की किताब और उसके तीसरे बाब का जिक्र है जो मैं आपके सामने बातें कह रहा हूँ। आदम ने कहा, जिस औरत को तूने मेरे साथ किया है उसने मुझे दिया और मैंने खाया। जिस औरत को तूने मेरे साथ किया है, ये नहीं तेरी गलती है, ये तू ना उस औरत को मेरे साथ करता तो मैं ना ये खाता, और इस औरत की गलती है कि किसने मुझे ला के दिया। जी हाँ, उसने अपने गुनाह का इकरार नहीं किया बल्कि अपने गुनाह को दूसरों पर शिफ्ट कर दिया। और फिर अम्मा हवा ने अपनी जान बचाने के लिए इल्ज़ाम सांप पे, जो शैतान सांप की शक्ल में आया था, उस पर ये शिफ्ट कर दिया। फिर नतीजा क्या हुआ? खुदा ने आदम को, हवा को और सांप को, इन तीनों को तो सजा दी और लानत के ज़मरे में आ गए, लेकिन साथ साथ आदम की नाफरमानी के सबब से ज़मीन भी लानती ठहरी और वो जहाँ बहुत से खूबसूरत फल और अच्छे अच्छे दरख्त लगे हुए थे, खुदा ने वहाँ उसे कहा कि ये ऊँट कटारे उगाएगी। सो अजीज़ो, आज भी दुनिया में जब हम देखते हैं उस आदम की औलाद जिसमें आप और मैं भी शामिल हैं, हम कभी भी अपने किसी भी गलती का कसूर को मानने के लिए तैयार नहीं होते। हम कोशिश करते हैं कि हम अपने आप को जस्टिफाई करें, हम अपने आप को बताएं कि नहीं, ये मेरी गलती नहीं है, ये इस वजह से हो, हो गया, फलां की वजह से हो गया। जबकि अगर हम अपने आप पर गौर करें तो हम दूसरों को गुस्सा दिलाने में कम एक्टिव होंगे, क्योंकि हमें, हम अपनी गलती का इकरार करके दूसरों के गुस्से को ठंडा कर सकते हैं। लेकिन अजीज़ों, बाइबल हमें बताती है और इस बात की गवाह है कि आदम के बाद उसकी औलाद भी नाफरमानी के गुनाह में मुब्तला थी और अब तक है, और इल्ज़ाम अपने किसी ना किसी साथी पर, दोस्त पर, बहन भाई पर, माँ बाप पर उसको इल्ज़ाम को डालती रहती है। और हज़रत नूह के ज़माने में जब खुदा के बेटों ने देखा कि आदम की बेटियां खूबसूरत हैं और वो ज़मीन पर आए नाफरमानी करके, क्योंकि वो फरिश्ते थे, उनका काम खुदा की हजूरी में ठहरना, इबादत करना और उसके हुक्मों को बजा लाना था। लेकिन वो आए और उन्होंने आके इंसानी बदन लिए और आदम की बेटियों से ब्याह किया, और उनमें से फिर जो औलाद पैदा हुई वो बहुत बड़े जब्बार और जालिम लोग थे, क्योंकि दो नाफरमानों के औल-, जब औलाद होगी तो वो कितनी बड़ी नाफरमान होगी। सो अजीज़ों, इसी तरह से ये नाफरमानी आगे बढ़ती गई और खुदा इंसान को बनाने पर मलूल हुआ। मगर नूह के वक्त में खुदा ने नूह के घराने के ज़रिए से इस दुनिया को कंटिन्यू कर दिया। खुदा कहर में आकर हर चीज़ फना कर सकता था, लेकिन वो तहम्मुल करने वाला खुदा है, इसलिए उसने इंसान को एक और मौका दे दिया। जी हाँ अजीज़ों, उसके बाद क्या हुआ कि वही इंसान आगे से और ज़्यादा नाफरमानियों में पड़ता चला गया। और क्या हुआ कि उसी नूह की औलाद में से जो है, बल्कि सबसे पहले तो हज़रत नूह ने मैं बनाई, जी हाँ, अंगूरों से मैं बनाई और नंगा हो गया। और जब नंगा हो गया तो उसके बेटे ने जाके भाइयों को बताया, तो उसने होश में आने के बाद अपने बेटे को ही लानती और उसके लिए बुरी बुरी बात कह दी, जो कि उसकी ज़िंदगी पर असरअंदाज हुई।
कसूर तो बेटे का नहीं था उस वक्त, मैं तो नूह ने बनाई थी और उसी ने पी थी। इसी तरह से जब हम गुनाह करते हैं तो हम खुद नंगे हो जाते हैं, किसी का कोई कसूर नहीं होता, हमारा अपना कसूर होता है। सो अजीज़ो, खुदा बाप जो है फिर भी कहर करने में धीमा रहा और फिर उस औलाद में से नमरूद पैदा हुआ। और पहला तवारीख और उसके <clears throat> एक बाप की दस आयत इस तरह से बताते हैं कि वो सिर्फ सूरमा ही नहीं था बल्कि वो बहादुरी की वजह से हाकम भी हुआ, और वो ऐसा हाकम था जिसके बारे में तवारीख बताती है कि वो एक जालिम शख्स था। अजीज़ नाफरमानी की, यानी खुदा के ठहराए हुए कवानीन की इंसान ने, चाहे वो अंबिया थे, चाहे वो काहिन थे, चाहे अंबिया ज़ादे थे, चाहे काहिन ज़ादे थे, सब ने नाफरमानी की। और बाइबल हमें बताती है कि खुदा ने इंसान को कहर शदीद में आकर कभी उन्हें फना नहीं किया। और खुदा का कलाम बताता है, हम रोमियो के ख़त में तीन तेईस में पढ़ते हैं कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। जी हाँ, सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम। दुनिया में आने वाली शख्सियात में से जो जिस्म लेकर आई, उनमें से सिर्फ Yesu एक ऐसी शख्सियत है जिसमें कोई गुनाह नहीं था, इसलिए वो खुदा के जलाल में था और खुदा के जलाल में वापस चला गया। सो अजीज़ो, इस किस्से को बाद में देखेंगे, लेकिन यहाँ हम देखना चाह देख रहे हैं आज कि खुदा ने कहर में आकर इंसान को, उसकी औलाद को फना नहीं किया, बल्कि खुदा ने हमेशा इंतज़ार किया कि वो तौबा कर लें। गुस्सा भी कभी-कभी दिखाया, प्यार भी दिखाया, लेकिन नाफरमान होने के बावजूद खुदा इंसान से तहम्मुल से पेश आया। इसलिए इंसान आज भी इस तरह सोचने लगा है कि हज़ारों बरस बीत गए हैं, अब तक तो जज़ा सज़ा हुई नहीं और अब पता नहीं होनी भी है कि नहीं होनी है, इसलिए दुनिया की मौज मस्ती को क्यों ना एंजॉय करें, क्यों ना, क्यों हम उससे पीछे रह जाएं और क्यों ना गुनाह की लज्जत को हम तजर्बा करके देखें। जी हाँ, इंसान अब इस तरह से सोचने लग गया है। लेकिन अजीज़ो, खुदा का कलाम दूसरा पतरस तीन बाब आठ और नौ आयत में बताती है कि ए अजीज़ो, ये ख़ास बात तुम पर पोशीदा ना रहे। गौर से सुनिए जी। ए अजीज़ो, ये ख़ास बात तुम पर पोशीदा ना रहे कि खुदावंद के नज़दीक एक दिन हज़ार साल के बराबर है और हज़ार बरस एक दिन के बराबर है। खुदावंद अपने वादा में देर नहीं करता जिस तरह बाज़ लोग समझते हैं, बल्कि तुम्हारे बारे में तहम्मुल करता है, इसलिए कि किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। जी हाँ अजीज़ो, ये है खुदा का किरदार। वो कहर करने में धीमा है और चाहता है कि सब तौबा करके दोबारा उससे मेल मिलाप कर लें। आदम और हवा ने जो गलती की थी, इस बात पर इंसान आज भी बशिद्दत अमल कर रहा है, उन्हीं गलतियों को दोहरा रहा है, यानी नाफरमानी, नाफरमानी, नाफरमानी। मगर खुदा कहर करने में धीमा है और आपका इंतज़ार कर रहा है। पुराने अहदनामे में हमें बाज़ मकामात पर ऐसे दिखाई देता है और बाज़ मकामात पर खुदा बाप ने सज़ा ज़रूर दी है, जहाँ लगता है कि खुदा कहर कहार है। अरबिक में कहार कहते हैं कहर करने वाले को। हमें लगता है कि वो कहर करने वाला है, कहर में आ जाने वाला है। मैं ये आपको इसलिए बताना चाहता हूँ कि जो लोग बाइबल को नहीं मानते, जो लोग खुदा को नहीं मानते, वो इन चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं खुदा के लोगों को परेशान करने के लिए और उन्हें झूठा साबित करने के लिए कि जब हम ये कह रहे हैं कि खुदा कहर करने में धीमा है तो वो इन चीज़ों के वो क्या क्या है। क्योंकि जब बनी इसराइली मिस्र में से निकल आए तो वो बार बार बड़बड़ाते थे और खुदा के ख़िलाफ़ बातें करते थे और खुदा की नाफरमानी में बढ़ जाते थे। एक बार उन पर खुदा ने सांपों का अजाब भेजा और एक बार खुदा ने गुस्से में जब वो खुराक के लिए बड़बड़ाते थे और गोश्त और खीरे खाने के लिए मांग रहे थे तो खुदा ने उनको बटेरे तो दी खाने को, मगर कहर में आकर उन पर वबा भेजी और उनको मारा। सब नहीं मरे, लेकिन कुछ लोग ज़रूर मरे थे। सांपों से भी सब नहीं मरे, कुछ लोग मरे थे। और एक बार खैमा गाह में बड़बड़ाने के नतीजा में आग भी लगी और फिर जो आग थी वो मूसा के दुआ करने के सबब से बुझ गई। और और एक दफ़ा जो तनकीद करने वाले लोग हैं, नकाद जो लोग हैं, वो खुदा को इल्ज़ाम देते हैं और वो अलीशा के उस लानत का जिक्र करते हैं जिसके सबब से उसे छेड़ने वाले बयालीस बच्चे जिनको रिछनी ने जंगल में से निकल कर हलाक कर दिया था, क्योंकि वो गुस्से में आकर उन पर लानत कर बैठा था। तो ये खुदा के साथ इसको मिलाते हैं लोग, कहते हैं कि खुदा उसको रोक सकता था, उस कहर को उन बच्चों पर नहीं होना चाहिए था, क्योंकि बच्चों का काम शरारत करना है। लेकिन अजीज़ों, अगर हम देखें तो खुदा कहर करने में जल्दी नहीं करता, बल्कि यहाँ तक रुका रहा कि जब तक तमाम अंबिया के ज़रिए से कलाम और पेशनगोइयाँ जो उसने उनके ज़रिए से बताई पूरी ना कर दी। इन चंद वाक़यात में खुदा ने इस बात को देखा और उसके बाद जब उसने देखा कि इंसान बार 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 वही गलती कर रहा है और वो गुनाह से बाज नहीं आ रहा, वो माफ़ी नहीं मांग रहा, तो फिर खुदा ने बनी नौ इंसान के लिए और उस कौम के लिए जिसे वो अपनी कौम कहकर, अपने बच्चे कहकर मिस्र से निकाल कर लाया था, मसीह Yesu को भेजा, ताकि वो उन सब की खातिर, बनी नौ इंसान की खातिर अपनी जान दे और उस खून के ज़रिए से हमारे गुनाहों का कफ़ारा कर दे, कफ़ारा दे दे, ताकि खुदा का जो इंसाफ है वो पूरा हो सके, क्योंकि वो आदिल और मुनसिफ खुदा भी है। मगर Yesu अपनी जान देने के बाद सलीब पर अपनी जान दी और मौत और कब्र पर फतह पाकर आपकी और मेरी मुखलसी का इंतज़ाम करके खुदा बाप के दाहिने हाथ जा बैठा, ताकि जो कोई Yesu पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। कलाम मुक़द्दस में यूहन्ना रसूल की इंजील में और उसके तीसरे बाब की सोलह से अठारह आयत में ये बातें लिखी हुई हैं और मैं सत्रह और अठारह आयत आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, ये बताने के लिए कि खुदा कहर करने में धीमा है और वो तहम्मुल किए हुए है। खुदावंद के कलाम में इस तरह से लिखा गया, क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए।
जो उस पर ईमान लाता है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता। जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सज़ा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे पर ईमान नहीं लाया। जी हाँ अजीज़ो, जो ईमान ले आएगा Yesu पर उस पर सज़ा का हुक्म नहीं, लेकिन जो ईमान नहीं लाएगा उन पर हो चुका है, क्योंकि ये कुर्बानी जो थी ये भेड़ बकरियों की नहीं बल्कि खुदा के बेटे Yesu की कुर्बानी थी। ये वो लहू नहीं था जो खुदा की क्रिएशन से बना था, ये वो लहू था जो खुदा के पाक रूह का खून था, जो आपके और मेरे गुनाह की माफ़ी के लिए एक परफेक्ट कुर्बानी के तौर पर, जिसमें कोई ऐब नहीं था, कोई गुनाह नहीं था, दी गई थी। अजीज़ो, खुदा तहम्मुल करके अपने कहर को रोके हुए है, क्योंकि वो कहर करने में धीमा है और इस वक्त आपके पास वक्त है। आप भी उसके कहर में आने से पहले तौबा करके अपने गुनाहों से मुंह मोड़ के और अपने साबका गुनाहों की जो है वो माफ़ी हासिल कर सकते हैं, क्योंकि वो अब जब आएगा तो वो आपके लिए कुर्बान होने के लिए नहीं आने वाला, क्योंकि अब वो आदिल और मुनसिफ बनकर आएगा, क्योंकि वो आदिल और मुनसिफ है, ताकि दुनिया की अदालत करे। और अब वो जान देने के लिए नहीं आ रहा, बल्कि जज़ा और सज़ा के लिए अपने आ रहा है वो। दूसरा तिमोथियस चार बाब की पहली आयत में खुदा का कलाम हमें बताता है, खुदा और मसीह Yesu को जो जिंदों और मुर्दों की अदालत करेगा, गवाह करके उसके ज़हूर और बादशाही को याद दिलाकर मैं तुझे ताकीद करता हूँ। इस आयत का पहला हिस्सा जो है वो ये बात बताता है कि खुदा और मसीह Yesu को जो जिंदों और मुर्दों की अदालत करेगा, जी हाँ, अब वो आदिल और मुनसिफ बनकर आएगा। Yesu अदालत करेगा और वो दिन कहर का दिन होगा। उस वक्त तहम्मुल का वक्त जा चुका होगा। आज तहम्मुल का वक्त चल रहा है। रोमियो का ख़त दो बाब और उसकी चार और पांच आयत इस तरह से बताती है, या तू उसकी मेहरबानी और तहम्मुल और सब्र की दौलत को नाचीज़ जानता है। ये आज के इंसान की बात है, खुदा के कलाम में दो हज़ार साल पहले लिखी गई।
या तू उसकी मेहरबानी और तहम्मुल और सब्र की दौलत को नाचीज़ जानता है और नहीं समझता कि खुदा की मेहरबानी तुझको तौबा की तरफ माइल करती है, बल्कि तू अपनी सख्ती और गैर ताइब दिल के मुताबिक इस कहर के दिन के लिए अपने वास्ते गज़ब कमा रहा है, जिसमें खुदा की सच्ची अदालत ज़ाहिर होगी। जी हाँ अज़ीज़ो, आप और मैं अगर हम खुदा के हुक्मों के ख़िलाफ़ जाते हैं तो हम अपने लिए गज़ब कमा रहे हैं, क्योंकि वो कहर करने में धीमा है, लेकिन जब वो आदिल मुनसिफ बनकर आएगा तो वो दिन कहर का दिन होगा। हमें उसके तहम्मुल और सब्र की दौलत को नाचीज़ नहीं समझना। सो अजीज़ो, आज आपसे मैं ये बात बताते हुए इल्तमास करता हूँ कि वो कहर करने में धीमा है, वो इंतज़ार कर रहा है, लेकिन जब वो आएगा तो उस वक्त वो किसी की नहीं सुनेगा, वो सिर्फ इंसाफ करेगा और उस दिन उसके कहर के बारे में आपको पता चलेगा कि वो कितना कहार है। हमारा खुदा कहर करने में धीमा है, इसीलिए वो तहम्मुल करके सब्र से मेहरबानी फरमा के आपके रवैये को देख रहा है कि कब आप तौबा करके उसके फजल का फ़ायदा उठा लें। अगर आपने उसके सब्र और तहम्मुल और मेहरबानी को नाचीज़ जाना है तो आज बल्कि अभी, गौर से सुने, आज बल्कि अभी वक्त है कि आप तौबा करके अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दे दें और आने वाले गज़ब और कहर से बच जाएं। खुदा बाप आपको मसीह Yesu के वसीले से निजात देकर हमेशा के लिए अपने साथ रिकनसाइल या रिलेशनशिप में लेने के लिए तैयार। अभी वक्त है, आप तौबा करके अपनी ज़िंदगी खुदा को दे दो और आने वाले गज़ब और कहर से बच जाओ। खुदा बाप आपको मसीह Yesu के वसीला से निजात दे सकता है।
आमीन। आइए हम शुक्रगुजारी करें कि आज खुदा ने आपको मौका दिया और चुना कि आप उसके पास आ सके और मुझे मौका दिया कि मैं आप तक खुदा की बात पहुंचा सकूं। Yesu जी, तेरा शुक्र हो इस जिंदा कलाम के लिए, तसल्ली के पैगाम के लिए कि आज भी तेरा तहम्मुल जारी है और तू कहर करने में धीमा है और तू चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। आज जितने लोगों ने भी अपना दिल तेरी हुजूर में उंडेला है, उन सबको तू कबूल करना, और जिनके दिलों में अभी कुछ शक बाकी है, खुदा तू उनके दिलों को उभारना कि वो तेरे खादमों से, और अगर तेरी मर्ज़ी है तो मुझसे तेरे कलाम की बातों को और ज़्यादा सीख सकें और अपना रिश्ता तेरे साथ मजबूत बना सकें। हाँ खुदावंद, नेक्स्ट प्रोग्राम तक खुदावंद मैं अपने आप को तेरे हाथों में देता हूँ और तेरी मर्ज़ी के मुताबिक जो भी तू कलाम देगा मैं तेरे बच्चों तक पहुँचाऊँगा, और तेरे बच्चे जो गौर से सुन रहे हैं उनकी ज़िंदगियों में तू उन्हें बदलना, उनके हालात को बदलना और खुदावंद उनकी रूहानी ज़िंदगी में अपना फजल करना। Yesu के नाम में आमीन।